mutton kofta curry बनाते हैं। ऐसे कच्चे कीमे के कोफ्ते रहेंगे इस ग्रेवी में जो न बिखरेंगे और ना ही टूटेंगे। तो कोफ्ता करी बनाने के लिए सबसे पहले मटन के कोफ्ते बना लेते हैं। इसके लिए चॉपर में डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, मोटी चॉप की हुई। चॉपर की जगह आप चाहें तो बड़ा वाला ग्राइंडिंग जार भी ले सकते हैं। छह से सात लेंगे लहसुन की कलियाँ, पाँच से छह है हरी मिर्च, मुट्ठी भरकर धनिया के पत्ते डंडियों के साथ डाल लेते हैं। अब इन चीज़ों को चॉप कर लेते हैं। इसमें अब डाल देंगे मटन कीमा। आधा किलो मटन कीमा, ये मशीन मिन्स्ड कीमा है। सारे मसालों के साथ कीमे को भी एक बार चॉपर में घुमा लेते हैं। अब बाइंडिंग के लिए एक पाउडर बनाना है, जिसके लिए लेंगे एक चौथाई कप भुने हुए चने, एक चम्मच ले लेते हैं खसखस और दो चम्मच ले लेते हैं सूखा नारियल ग्रेट किया हुआ, या फिर आप पाउडर भी ले सकते हैं। इसे ग्राइंड कर लेंगे, इसका अच्छा सा पाउडर बना लेते हैं और फिर हम इस पाउडर को चॉपर में डाल लेंगे। साथ ही इसके डालना है आधा कप तली हुई प्याज, एक चम्मच है जीरे का पाउडर, आधा चम्मच है गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच डाल लेते हैं हल्दी का पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे नमक और आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ लेते हैं। अब सारी चीजों को एक बार अच्छी तरह से चॉपर में घुमा लेते हैं। अब कीमे को एक बड़ी सी प्लेट में निकाल लेते हैं। इसमें डाल लेंगे एक चौथाई कप तेल। तेल डालकर कीमे के साथ इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से तेल डालने से ये होगा कि कोफ्ते बहुत ही अच्छे बनेंगे और घड़ी-घड़ी आपको तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कोफ्ते बनाने के लिए। तो तेल कीमे में मिक्स करने के बाद इसे साइड में रख लेंगे। अब ग्रेवी बनाने के लिए एक चौथाई कप लेंगे तेल। तेल को मीडियम फ्लेम पर गरम करेंगे। फिर लेंगे दो काली बड़ी इलायची, पांच हरी इलायची और सात से आठ लौंग लेते हैं। इन्हें दरदरा सा कूट लेते हैं और इस तेल में डाल देंगे। साथ ही इसके डाल देंगे दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा। बड़े मसाले चटक जाएं तेल में, इसके बाद इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को मसालों के साथ चलाते हुए हम भून लेते हैं। इन मसालों की भुनाई हो जाए फिर हमें पाउडर मसाले में डालना है आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक बड़ा चम्मच लेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच है जीरे का पाउडर और दो चम्मच है धनिया का पाउडर। आधा कप इसमें पानी डालेंगे और चलाते हुए इस मसाले को हमें अच्छी तरह से भूनना है। जितनी अच्छी तरह से मसालों की भुनाई होगी उतना ही ज्यादा जायका आ जाएगा कोफ्ता करी में। तो मसाले इतना भूनना है कि इनका सारा पानी सूखने लगे और तेल सारा सेपरेट हो जाए। फ्लेम को मैंने एकदम लो कर लिया है। इस मसाले में हम कोफ्ते इस तरह से बना बना कर डालते जाएंगे। मैंने थोड़े मीडियम साइज के कोफ्ते बनाए हैं, आप चाहें तो और छोटे या और बड़े कोफ्ते भी बना सकते हैं। कोफ्ते बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। तो फ्लेम को लो ही रखा हुआ है मैंने और सारे कोफ्ते मैंने यहाँ पर डाल लिए हैं। अब हमें ना पानी ऐड करना है ना ही चम्मच चलाना है। इसी तरह से इस हांडी को बंद कर देंगे और बंद करके 10 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर इसे छोड़ देते हैं। इतने टाइम में कोफ्ते अपना शेप ले लेंगे और इनका जो पानी छूटेगा इसी में वो थोड़े से पक भी जाएँगे। जब तक कोफ्ते पक रहे हैं हम एक पेस्ट बना लेते हैं। तो ग्राइंडिंग जार में डालेंगे एक कप भरकर तली हुई प्याज, इसमें डालेंगे आधा कप गाढ़ा दही। दोनों चीजों को बारीक ग्राइंड कर लेंगे। अब कोफ्तों की तरफ आते हैं, ढक्कन हटा लेते हैं। कोफ्ते अच्छी तरह से पक चुके हैं। बिना चम्मच चलाए हांडी को इस तरह से हमें पकड़ लेना है और इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है सारे मसालों के साथ। अब कोफ्तों की ग्रेवी में हमें डालना है नमक अपने टेस्ट के हिसाब से और जो पेस्ट हमने बनाया हुआ है दही और तली हुई प्याज का, वो यहाँ पर डाल देते हैं। हल्के हाथों से कोफ्तों को सारे मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं। अब ग्राइंडिंग जार को धोकर मैं थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। जितनी पतली आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल लीजिए। तो करीब तीन चौथाई कप पानी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। फिर से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और ढक्कन लगाकर अब कोफ्तों को आराम से पकने देते हैं लो फ्लेम पर कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। इतने टाइम में कोफ्ते बहुत ही अच्छी तरह से पक जाएँगे, इनका सारा कच्चापन भी चला जाएगा। कोफ्ते पक चुके हैं, ढक्कन हटा लेंगे। आधा चम्मच इसमें डाल लेते हैं अब गरम मसाले का पाउडर। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते भी डाल लेंगे। अब लास्ट में एक बार चम्मच चलाते हुए कोफ्ते को ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम को बंद कर देंगे। बहुत ही टेस्टी जायकेदार कोफ्ते की ग्रेवी बनकर रेडी हो गई है। ये कच्चे कीमे के कोफ्ते नर्म मुलायम बने हैं, बिना टूटे या बिखरे हुए। चावल, रोटी, पुलाव, नान या डबल रोटी के साथ आप ये बढ़िया सी कोफ्ते की ग्रेवी को सर्व कर लीजिए।